ये प्रतित होता है कि बाकी सारे बिशय के साथ साथ किसान समंधित इशूज अरगस के लिए मायना रखता है और इसलिए पिछले बार सनमानिय मंत्री महुदे खुद उपस्थित थे स्री रखतिति के रूप में और इस बार सनमानिय कहलाश चौदरी जी भी उपस्थित हैं मार्गदर्सन करने के लिए और अपना बक्तव के तहट सारे किसान मित्रों को हम सब को प्रेणा देने के लिए आज का ये जो बिशय बस्तु रखा गया है कि समवायर सहकार से सम्रधी समवायरू सम्रधी ओडिया रे ये जो बिशय बस्तु है ये नहीं है कि किसान अपने आप काम नहीं करता अकेला काम नहीं करता अपने तरीके से किसान अपना प्रयास करते आया है और आप जानते हैं कैसे पिछले साथ-ाठ साल में क्रिशी के क्षेत्र में प्रगती हुई है देश में साढ़े तिन प्रतिसत से ज्यादा आन्वल रेट अप ग्रोथ क्रिशी क्षेत्र में और क्रिशी एवंग अलाइट सेक्टर के क्षेत्र में ये ब्रिधी हम देखे हैं कोभीड के बाबजुद अत्यंत सरहानिय है अब बारत सरकार के समस्त जोजना के कारण ये सफल हुआ है संभब हुआ है और आजे सरकार भी अपने अपने तरीके से इसमें जोगदान दिये हैं सन्मान्य प्रधान मंत्री जी आवान दिये थे किसान के आमदानी में ब्रिधी होना चाहिए दुगनी होना चाहिए भारत सरकार के क्रिशी मंत्रा ले के तरब से सन्मान्य क्रिशी मंत्री एवं क्रिशी राजमंत्री इनके मार्ग दर्शन में हम लोग ने भारते क्रिशान संधान परिशत के तरब से कई गाउं गोद में लिया गया टेक्नलोजी का अडॉप्शन कैसे हो उसके लिए चर्चा के तहट प्रयास के तहट ध्यान दिया गया किसानों को मदद किया गया सरकार के जोजना का कुछ फाइदा उनके पास पहुँचाया गया राजय सरकार के साथ हाथ मिलाते हुए काम किया गया और अभी 75,000 किसान का आमदानी का दुगनी, पांच गुनी और दस गुनी कुछ किसानों का जो आमदानी में बुर्धी हुई है उसका हिसाब करते हुए एक डॉकुमेंट बनाया गया है और ये 75,000 किसान का इस सक्सेस स्टोरी भारत ये कृष्यानुसंधान परिशत को वेबसाइट में भी रखा गया है तो कोई किसान चाहे, कोई बेक्ति चाहे इसको देख सकते हैं समरी डॉकुमेंट भी है तो किसान का सम्रधी के लिए आयव में बृधी होना बहुत ज़रूरी है इंडिविजुली, कलेक्टिबली कलेक्टिबली जब किसान आते हैं, एकत्रित होते हैं कोपरेटी बनाते हैं, समभाय बनाते हैं उसका बार्गेनिंग पावर बढ़ता है Economy of Scale काम में आता है अकेला जो नहीं कर पाता किसान एकत्रित होकर वो कर पाता है कई उदाहरन हमारे सामने हैं, क्रिशी खेत्र में कि कैसे सम्भाय और सहकारिता के जरिये किसान एकतित होकर सक्षक्तिकरन हुआ है सम्भधी लाया गया है और दुखधुत पादन के क्षेत्र में ये अत्यन्त जोलन्त उदाहरन है हमारे सामने, गुजरात में और अन्यान्य प्रदिस में भी जिसको रेप्लिकेट किया गया है अमूल मॉडिल को तो इसका अगर गहराई से देखा जाए दो तिनी बाते हैं जिससे सीख लेने की आवस्यक्ता है आज अगर हम सहकारिता की बात करते हैं किस तरीके से किया जा सकता है भारत सरकार दस हजार फार्मर प्रडूसर ओर्गरनेशन बनाने की बात की है और कई बन चुके हैं कई हजार बन चुके हैं और ये जो बनाने की उद्देश से है उसी दिसामे के कदम है कि सारे किसान एकठी आएंगे काम करेंगे और एकनॉमी अप स्केल अपरेट करेगा और किसान का बार्गेनिंग पावर बढ़ेगा और किसान खूद प्रसंसकरण कर सकता है उत्पादन के साथ-साथ गुणजुक्त जब होगा उसका पदार्थ उसका भाव जादा मिलेगा बाजार में और बाजार के साथ जुड़ पाएगा तब जाके उसको फाइदा मिलेगा जादा फाइदा मिलेगा और ये सहकारिता का ये एक नतीजा है जो हमारे सामने है दुद उत्पादक एकठी होते हुए गुजराट में जो उत्पादन थोड़ा थोड़ा उत्पादन करते थे जब एकठी हो जाता है उसका वॉल्यूम बढ़ जाता है scale of operation बढ़ जाता है और उसी के साथ साथ उसका distribution, marketing, packaging, branding उसके साथ साथ चलता है और distribution होता है तो उसका जो है फाइदा किसान को मिलता है और जितने players होते हैं वो value chain में सबको फाइदा होता है और इसका replication कई प्रदेशों में हुआ है और उसके बिस्तरित रूप से अन्याने बगता बताएंगे लेकिन ये एक मुख्य जो हमारा फाइदा है कि economy of scale होने के कारण तो किसान को फाइदा होता है दूसरी बात ये है कि consumers को भी फाइदा होता है गुणबर्धन होने के कारण consumer को भी फाइदा होता है अभी बताया गया जैसे प्रसंस करण होने के कारण medicinal plants में किस तरीके से गुणजुक्त होता है पदार और बाजार में जाता है तो जो user है उसको भी फाइदा होता है इसी तरह का कई उदाहरन है अभी इफको का representative manager यहां बैठे हैं उसके बारे में हम अभी चर्चा कर रहे थे कितना बड़ियां उदाहरन है 40,000 से ज़्यादा cooperative एकठी आकर यह इतना बड़ा organization खड़ा किये हैं और किस तरीके से उनको returns मिलता है और CSR के तहत हो और otherwise तो यह जो सहकारिता का जो फाइदा है वो कई उदाहरन है हमारे सामने और किसान एकठी आते हैं तो उनको फाइदा होता है लेकिन यह संभव नहीं होता अक्सर कि किसान एकठी आएं तो अक्सर फाइदा हो उसके लिए हमें कुछ चीजों की आवस्थिक्ता होता है और यह study से पाया गया है कि उसके लिए जो नित्रुत्यों की आवस्थिक्ता है वो नित्रुत्यों की अगर अभाव हो तो यह सफलता पुर्वक उसका implementation नहीं हो पाता है और नित्रुत वो सब को लेके चलने बाला नित्रुत होना चाहिए सबका हीत देखने बाला नित्रुत होना चाहिए और जब उस तरह का नित्रुत होता है सवकारिता का तब जाके उसका पावर बढ़ जाता है हम सहादरी में देखे हैं जो किसान फार्मर प्रडूसर और्गनाईशन बना है यह concept बनने से पहले वो बना हुआ है लेकिन उसका जो पावर है अभी बाजार के साथ जोडने का और छोटे किसान को फाइदा देने का एक उदारन है बाकी किसानों के लिए कि कैसे हम सफलता पुर्व का इस तरह का सहकरिता बना सकते हैं लेकिन एक दो बात और करके मैं समाप्त करूँगा समय बहुत संखित बहुत सारे बक्ता हैं उन्चे सिखने के आवस्यक्ता है हमें और सनमान्य मुख्य अतिथिकों भी सुनना है एक बात यह है कि हमारे सारे किसान छोटे और सिमान किसान 85% से जादा छोटे खेत और फ्राग्मेंटल लैंड होल्डिंग होने के कारण वो एकनॉमी अप स्केल नहीं हो पाता है और यह छोटे खेत के कारण उसमें टेकनोलजी भी विवहार नहीं हो पाता सही तरीके से और इसलिए छोटे किसान और बड़े जोट होने की आवसित्ता है और वहाँ कोपरेटिव बनाना जरूरी है और कोपरेटिव जब बनता है छोटा किसान होने के बाबजुद खेत बड़ा हो जाता है और कई अन्य अन्य देश में इसका उदाहरण है चोटे खीसान बड़ा खेत और बड़ा खेत होने के कारण टेकनोलोजी इस्तमाल होता है सही टेकनोलोजी का इस्तमाल होता है हम अभी बोलते हैं कि ड्रोन का इस्तमाल करो किसान ड्रोन का लंच हुआ है और ड्रोन का इस्तमा कर सकते हैं लेकिन उसके साथ साथ सही समय पर सही परिमान में खाद देना पानी देना उसका बचत करना प्राक्रितिक संसाधन का सही इस्तमाल करना पैदावार बढ़ाना सही समय पर हर्वेश करना और प्रसंसकरन करना इस सब उसके साथ जुड़े हुए हैं और उसके साथ सा इस लिए बहुत सोच समझ कर सहकारिता को अपनाते हुए cooperative system को model को अपनाते हुए उसका फाइदा लेना चाहिए और यह किस तरीके से उसको सरकार अपनाएगा और implement करेगा इसके बारे में हर एक state government चर्चा करते हैं अब आज काल cooperation अलग department बन चुका है उडिशा में भी बना हुआ है और मैं समझता हूँ उसका पुरा फाइदा उठा रहे होंगे और उठाएंगे भी और ये बड़ा खेत जब हो जाएगा उसमें irrigation management सही हो जाएगा पानी का बचत होगा, खाद का बचत होगा, बड़े प्याच में आप organic के खेती कर सकते हैं और ड्रोन का इस्तेमाल करते हुए सारे fossil का monitoring कर सकते हैं और कब harvest करेंगे उसको भी determine कर सकते हैं, जान सकते हैं और बाजार में सही मुल्य आपको मिल सकता है तो इसलिए मैं सारे किसान मित्रों को निवेदन करूँगा इसका फाइदा तो लेना चाहिए सवकरिता का लेकिन इसके बारे में सरकार के जो जोजनाए हैं उसके बारे में जानकारी भी होना चाहिए और जानकारी के अभाव से कारण जो किसान सारे प्रोग्राम का फाइदा नहीं ले पाता और इतने जो जनाएं हैं उसमें किसान कंफ्यूज भी हो जाते हैं सारे फाइदा के बारे में जानकारी भी नेल ने ले पाते हैं तो इसलिए हमारा आज तरह के जो कारेकरम आज कल हो रहा है और भी से इस रूप में और्गस टिवी के तरफ से इस कारेकरम का जो आयजन किया गया है इसका महत उद्देश से यही है कि किसान बित्रों के पास हम पहुंचे और यह संबाद पहुंचाए कि सहकारिता के जवारा कोपरेटिव सिस्टम मॉडल के द्वारा आप एकतरित होकर ससक्त हो सकते हैं और पुरा फाइदा सरकार का ले सकते हैं और टेकनोलोजी का सही इस्तमाल करते हुए उसका फाइदा उठा सकते हैं और जो हमारे देसी किसमें हैं देसी किसमें बहुत सारे गुनबता है और जल दक्या ले सकते हैं उसका औधिकार आपका है उसको protect आप कर सकते हैं पी पी भी एफर जो authority बना है act के तहट उसमें आप registration करेंगे उसके उसका आपका औधिकार है कि आपका जो किस्म है जो variety आपका है उसके उपर आपका औधिकार है कोई दूसरा कोई ब्यक्ति या organization आपसे अगर लेता है और commercialize करता है उसका हिसाब को मिलना चाहिए तो इसलिए आप अगर अगर अपना किसम का registration हमारे साथ कराएंगे और उसका उगाएंगे और उसका commercial करके आप फाइदा लेंगे और cooperative way में उसका उगाना शुरू करेंगे य झाल झाल